ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मीन राशी वालू हुज़व तैयार क्योंकि अब आपको भगवान भुलेनात के अशिरवास से 22 अगस्त से 28 अगस्त याने कि इन 7 दिनों में तूफानी खबर की प्राप्ती होने वाली है जा दोस्तू ये 5 बड़े बदलाब अब इन 7 दिनों में होकर ही रहेंगे जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जा दोस्तू आज की इस वीडियो में हम आपको आपकी राशी के 22 अगस्ते 28 अगस्त याने कि इन 7 दिनों के महाराशी फलक के बारे में बताने वाले हैं कि ये 7 दिन आपके लिए किस प्रकार घटित रहने वाले हैं कौन-कौन से सुभयोग आपके लिए इन 7 दिनों में बन रहे हैं साथ ये साथ आपको इन दिनों किनकिन चीजों से फायदा होगा किनकिन चीजों से आपको साफधन रहना होगा आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपोन जानकरी इस वीडियो में आपको देने वाली हैं इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंतर तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिशना करें जिससे बहुती मैथ पपोन रहने वाली हैं दोस्तो वीडियो को आगे शुरू करें सबसे पहले भगवान मुलेनात के सच्चे वक्त इस वीडियो को एक लायक अभी करें कमेंट स्बोक्स में जै भूलेनात पवश्य लिखें जिससे भगवान भूलेनात का अशिरवाद आपको शीदे प्राप्त हो सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए अगवान भूलेनात के अशिरवास से 22 अगस्त से 28 अगस्त याने कि निशात दिनों का यह बहत पपोन समय दोस्तों यह समय कामकाज गो लेकर कुछ शकारात्मक यात्रा का प्लान बनेगा जो आर्थिक रूप से आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगी शंतान संबंदी किसी विशेश कार्य के संपन होने से आपको रहत महसूस होगी तथा कार्य को उरजा के साथ पूरा करने का आपका जजबा भी बना रहेगा दोस्तो इस समय परिवारिक वातावरन अनुशासित तता शकारातमक रहेगा किसी सदस्य के विवासम्मंदी अच्छा प्रस्ताब भी आ सकता है दोस्तो आप अपने कार्य को योजना बद्ध वे उचित तरीके से क्रम बद्ध करके निपटाते चलें अवस्य ही आपको सफलता प्राप्थ होगी दोस्तो साथ साथ कुछ समय से चली आ रही समस्या रिस्तेदारों वे परिवार के लोगों के सैयोग से हल होगी जिसकी वज़े से आप अपने आपको बहुत ही अधिक तनाव मुक्त महसूस करेंगे दोस्तो साथ साथ विदेश में जाकर अध्यन करने के लिए प्रियासरत विध्यार्तियों को अल्प प्रियास से ही सफलता मिल जाएगी दोस्तो साथी साथ आप महसूस करेंगे कि किसी भी विपरीत परिस्तिती में आपका पूरा परिवार कंधे से कंधा मिलाकर आपके साथ खड़ा है इसलिए अपने परिवार को प्रात्मिक्ता पर रखना आपके लिए आवशक है घर के बड़े बुजुर्ग तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ भी कुछ समय व्यतित करना घर के माहुल को और अधिक खुसनमा बनाएगा इसलिए घर के बड़े बुजुर्गों के साथ और वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आप अपना अवश्य ही व्यतित करें दोस्तो परिवार के सदस्यों को आप से कु निविस करने के लिए भी उत्तम है आर्थिक इस्तिती को मजबूत करने में अपना पूरा ध्यान के इंदरित रखें। यह समय फिजूल खर्ची पर नियंतर करना आपके लिए आवश्चक है। रुपे पैसे के मामलों में किसी पर भी आँख मूंद कर आप विश्वास ना करें। कुछ रिष्टेदारों के आने से विवस्ता थोड़ी बिगड़ सकती है। साथ ही खर्च की भी अधिकता रहेगी। दोस्तों साथी साथ यह समय भूमी वहन आदी के लिए करजा लेने के लिए योजनाई बनेगी। परन्तु आप चिंता ना करें। यह धीरे धीरे आसानी से चुकता भी हो जाएगा। किसी नज़दी की मित्र के साथ गलत फैमिया उत्पन हो सकती है। बहतर होगा कि संबंद खराव होने जैसे इस्तितिया ही आप उत्पन होने ना दें। वैवेसाइक, उत्थल-पुत्थल तता आर्थिक मंदी की वज़े से परिवार के सदस्यों के खर्चों में भी कटोती आपको करनी पड़ सकती है। जिससे बच्चे कुछ उदास हो सकते हैं। इसलिए इस समय किसी पर भी अती विश्वास आपकी हानी का कारण बन सकता है। सावदान रहें, साथी साथ रुपे पैसे के मामलों में मी किसी पर आप भरोसा ना करें। दोस्तों साथी साथ यह समय रिष्टेदारों के साथ धन संबंदी लेन देन करने से आपसी संबंदों में भी खटास उत्पन हो सकती हैं। कि रोध और आवेग में चलते कैई बार बनता बनता काम अंतिम चरण में अटक जाएगा। इसलिए धहरें और सैयम से आपको काम लेने की आवश्चक्ता है। दोस्तों साथी साथ आप अपने परिवार की जरुतों को नजर अंदाज ना करें। आपका अपना कोई नजदी की मित्र ही जलन की भावना से कोई योजना या फिर साजिस रच सकता है। दोस्तों साथी साथ यह समय धन के निवेस संबन्दी निर्णे में काफी सोच विचार और पूरी जांच पड़तार कर लेने की आपको आवश्चक्ता है। अन्यता आपको भारी हानी हो सकती हैं शावधान रहें। दोस्तों बात करें आपके लव लाइफ की तो यह समय पती पतिनी के बीच चली आ रही गलत फैमियां और मत बेद समाप्थ होंगे तता परिवारिक माहुल उन्हें सुकद हो जाएगा। परिवारिक वातावरन सुकद बना रहेगा। घर के सवी सदस्यों का आपसी तालमेल घर में शकार अत्मक उरजा को व्याप्त रखेगा। रहेगा किसी पुराने मित्र से अचानक मुलाकात आपको खुसी और नई उरजा प्रदान करेगी। दोस्तो यह समय घर में सुक शांती का वाता वनड़ रहेगा। प्रेम संबंदों को परिवारिक शुकरती मिलने से मन में उमंग व्यखुसी रहेगी। दोस्तो बात अगर आपके वेवेशाय और केरियर की करें तो यह समय आपकी उदारता तथा म्रदू भासी सुवभाब से वेपारिक संबंद और अधिक अच्छे बनेंगे। अधिक बहतर करना आपके लिए अति आवशक है। जन संपर्क का दाइरा और अधिक विस्तिरित करने में अपना ध्यान आप केंद्रित रखें। नौकरी में ते लक्षों को सरलता वे सुगंता के साथ आप हासिल कर पाएंगे। दोस्तो साती सात यह समय आप वेवसाई के विस्तार संबंदी योजनाओं पर पुन विचार अवश्य करें। कोई भी छोटे बड़े निर्णे लेते समय किसी का मार्ग दर्शन वे सलाँ आप अवश्य लें। ओर्डर पूरा करने के चक्कर में क्वाल्टी के साथ समझोता आप ना करें। नौकरी में अधिकारियों वे सकर्मियों के साथ संबंद आपके अच्छे बनेंगे। दोस्तो नौकरी और वेपार में परिस्तितियां सामान नहीं रहेंगी। कोई नया प्रोजेक्ट आरंब भी हो सकता हैं। परन्तु बाहरी व्यक्ति पर भरोसा आप ना करें। किसी भी प्रकार की समस्या को घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट की सला द्वारा सुल्जाने की आप कोशिस करें। दोस्तो नोकरी वे पार वे कारोबार में कुछ ठोस वे महत्पपूर्ण निन्ने लेने संबंदित योजनाई भी बनेंगी और इनका पेरणाम भी आपको अच्छा प्राप्त होगा। प्रॉबर्टी से संबंदित वे विसाय में जल्दी ही आपकी कोई बड़ी डील लग सकती है। दोस्तो साथ साथ यह समय नोकरी में लक्षे वे टारगेट को पूरा करने का दवा भी बना रहेगा जिसका आपको बहुती डट कर सामना करना है। दोस्तो बात अगर आपके स्वास्त के करें तो यह समय यत्रा के दोरान अपने खानपान वे दवाईयों का विशेस आप ध्यान रखें। वर्तमान वातावरण की वज़े से अपना बचाव रखना आपके लिए अति आवश्यक है। दोस्तो स्वास्त कुछ कमजोर रहेगा। जोडों में दर्द जैसा कष्ट रह सकता है। बादी वाले तथा गरिष्ट बहुजन का आप सेवन ना करें। इस से बचें संतुलित आहार के साथ साथ वयाम और योगा जैसी चीजों पर भी आप अधिक ध्यान दें। नाकार अत्मक प्रवर्ती के लोगों से आप दूर रहें। वहन चलाते समय किसी भी प्रकार की लापरवाई गह तक हो सकती है। साथ धन रहें।